रजिस्तान में इंदुस्तान कॉपर लिमिटेट के कोलिहान खदान में फसे 15 अफसरों में से 8 को बाहर निकाल लिया गया है पहले राउंड में बुदवार सुबह करीब 7 बजी 3 लोग निकाले गए थे जिने जैपूर रैफर कर दिया गया था दूसरे राउंड में सुबह करीब 9 बचकर 10 मिनट पर 5 लोगों को बाहर निकाला गया है सभी की स्तिती ठीक है, रैस्क्यू में रगे दिकारियों का कहना है कि 7 लोगों को भी जल्धी बाहर निकाल लिया जाएगा मंगलवार शाम हुए हाथसे में 15 धिकारी फस गए थे, नीमकतान अजले कि इस ख़दान में 1875 पीट की घराई में लिट की चेन टूट गए थी अंदर फसे लोगों के लिए रात में दमाईया और फूट पैकेट भी बेजे गए वहीं अंबुलेंस और डॉक्टर्स की टीमों को भी रात में अलर्ट मोड पर रखा गया था ख़दान में और फसे सबी लोगों को बाहर निखाल लिया गया है जिन में से तीन लोग थोड़े सीरियस थे जिनको बाहर लाकर जैपुर के लिए रेफर कर दिया गया है बाकी ओंको लानी के लिए गाडी गई पेरो में फैक्चर है, किसी का आथ में फैक्चर है, बाकि सब सेफ है, बिल्कुल सेफ है, कोई कोई दिक्कत निये, कोई नोट को आई है, चोटे को लगबक से ही है, चोधा लोग है, चोधा लोगों को लगबक से है, तीन लोगों को नहीं है, लगबक लोगों को चोट है, अ बता दे कि नीम का थाना के खेतरी माइन्स में जो है कल देरात बड़ा हाथसा हो गया था जिसमें 15 अधिकारी जो है इस बीच लिफ्ट में फस गये थे बता दे कि लिफ्ट की चेन तूटने से ये बड़ा आथसा हुआ है जो की 1845 की गहराई पीट के अंदर ये लिफ्ट पस गई थी जिसके बाद रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार चलाय जा रहा था आज सुभा जो है करीब 7 बजे 3 अफसरों को बहार निकाला गया उसके बाद क पांच और अफसरों को बहार निकाला गया बाकियों के लिए जो है लगातार जो है ऑपरेशन चल रहा है जिनके भी आने की जुल्धी संभावना जटाई गई है तुम्हें इस कबर पर जदा ज़ानकरी के लिए हमारे समवादेता पितामबर हमारे सार जुड़ चुके है पितामबर जो खेतरी माइन्स में बड़ा हाथ सा हुआ दे रात अब तक कितने लोगों का रेस्क्यू हो चुका है क्या कुछ कारवाई जो अभी चल रही है और ब पांच लोगों को दूसरे चरण में निकाला गया था अभी तीसरा चरण शुरुआत हुई है अब कितने लोग बहार आते हैं वो देखना प्रेगा कि उनकी कितनी इंजरी हुई है वो एम्बूलेंस गेट पर तयार है जिस तरह हाथसा हुआ ठाना सो फीट गहराई में जो कि के इस्थानी अधिकारी हैं कोपर माइन्स के जो आठ लोग घायल हुए थे उनको मनिपाल अस्पताल जैपूर के लिए रेफर कर दिया गया है सभी को उनके घंबीर चोटे हैं किसी का हाथ और किसी के पाउं में फेक्टर हैं बाकि तीसरे चरण के लिए अभी एम्बू अधिकारी पुष्टी की बात करें तो अधिकारी जो बोल रहे हैं कि सब लोग सेकुसल हैं और अभी जो भार कितने लोग आपाते हैं उनके इतनी इंजरी है वो देखने के बाद ही पता चल पाएगा डोपरों से बात करने के बाद ही पितामबर ये बहुत बड़ी लापरवाई एक तरह के से देख सकते हैं तो इस बीच क्या कुछ लापरवाई सामने आई है कैसी लापरवाई जी पितामबर आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए